अगर आप सोचते हैं कि राजमा को बनाने के लिए प्याज, लहसुन और टमाटर की ज़रूरत पड़ती है तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि आज मैंने तैयार किए हैं अलग तरीके से राजमा और इनको मैंने पहले से उबाला नहीं है, बिना उबाले ही बनाया है। तो चलिए आज की सुपर special recipe को बनाना शुरू करते हैं। राजमा बनाने के लिए मैंने दो कप राजमा को रात भर भिगो के रखा था, अच्छे से फूल गए हैं। तो जब भी आपको सुबह सुबह राजमा बनाने हो तो आप रात में ही राजमा को भिगोने के लिए रख दें और अगर आपको रात में राजमा बनाना है तो दिन में आप भिगो के रख सकते हैं। ये अच्छे से फूल गए हैं, इनको रखते साइड में। अब तैयार करेंगे मसाला। तो एक बाउल में डालेंगे एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, साथ ही साथ आधा चम्मच हल्दी डालेंगे, दो चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच गरम मसाला, दो चम्मच आमचूर पाउडर और आधा चम्मच सब्जी मसाला। मिला देंगे अच्छे से। मिलाने के बाद मैंने एक चम्मच बेसन डाला है। सारे मसालों को आपस में अच्छे से मिलाने के बाद अब मैं डाल दूँगी इसमें आधा कप पानी और इसका घोल यानी कि थोड़ा सा पतला सा पेस्ट बना के साइड में रख देती हूँ। ये यहाँ पर हमारा मसालों का घोल बन के तैयार हो गया है। अब एक कुकर में डालूँगी मैं पाँच चम्मच तेल। तेल गर्म होते ही डाल दूँगी इसमें एक तेज पत्ता, साथ ही साथ थोड़ी सी लौंग, दो सूखी लाल मिर्च, तीन से चार लौंग, थोड़ा सा जीरा। अच्छे से भुन गया है। भुनने के बाद इसमें तैयार किया हुआ पेस्ट डाल देते हैं और पेस्ट को हम लगभग एक मिनट तक ऐसे ही भूनेंगे। ये हमारा मसाला भुन गया है। मैंने इसमें थोड़ा सा पानी और डाला है, लगभग आधा कप के करीब पानी डालकर अच्छे से और भूनेंगे। परफेक्ट मसाला हमारा भून के तैयार हो गया है। इसको भूनने में दो मिनट लगा है। तो इसमें डाल दूँगी मैं भिगोए हुए राजमा, साथ ही साथ डालूँगी चार कप पानी, एक चम्मच भर के नमक और सबको मिला देंगे। मिलाने के बाद कुकर को बंद करके लगभग पाँच से छः सीटी आने तक हम राजमा को लो फ्लेम पे ही पकाएँगे। जैसे ही छः सीटी आ जाएँगी फ्लेम को हम बंद कर देंगे और कुकर को ठंडा कर लेंगे। ये हमारा कुकर ठंडा हो गया है और राजमा भी अच्छे से उबल गया है। अब लिया है मैंने पटेटो मैशर, इसकी मदद से राजमा को अच्छे से मैश करेंगे। ऐसा करने से राजमा का जो टेक्सचर है वो एकदम परफेक्ट आता है। आप चाहे तो यहाँ पर मथनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये देखिए एकदम परफेक्ट टेक्सचर वाले राजमा हमारे बन के तैयार हो गए हैं। ना ही इसमें प्याज डली है, ना ही टमाटर डले हैं, ना ही अदरक और ना ही लहसुन। डालूँगी मैं थोड़ा सा हरा धनिया और राजमा को करूँगी मैं गरम गरम सर्व। राजमा जो है ना वो चावल के साथ खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक बाउल में रखे हैं चावल, मैं इनको थोड़ा सा डेकोरेट करके रख रही हूँ। तो एक कटोरी ऐसी रखी बीच में बाउल में और बीच में मैंने जगह बना दी कटोरी की मदद से और डाल दूँगी इसमें तैयार किया हुआ राजमा। अब मैं जा रही हूँ इस rajma chawal को खाने के लिए। आपको मेरी आज की रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना और आप भी अपने घर में इस तरीके से राजमा को ज़रूर ट्राई करना। आइडिया कैसा लगा कमेंट करके बताना ना भूलना। मिलेंगे अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए आपका दिन शुभ हो। नमस्ते।